देश भर में लॉकडाउन के बीच आज यानी 25 मई को घरेलू उड़ान शुरू हो गई है। आज पहले दिन करीब 28 राज्यों के लिए 33 फीसदी उड़ान सेवा शुरू की गई। इस दौरान करीब 800 फ्लाइट्स में 12,000 लोगों के सफ़र करने की संभावना जताई जा रही है। वहीं इंदौर एयरपोर्ट पर भी घरेलू उड़ान फिर से शुरू करने के लिए सारी तैयारियों से एयरपोर्ट लेस नजर आया। कोरोना वायरस के संक्रमण के बाद व्यवस्थाओं के साथ फ्लाइट्स का संचालन होगा। जानकारी के अनुसार इंदौर एयरपोर्ट से इंडिगो और टू एयर के विमान उड़ान भरेंगे। नए नियमों के साथ एयरपोर्ट पर स्वास्थ्य और सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखा जा रहा है। नई व्यवस्था के तहत यात्रियों को पूरी सुरक्षा के साथ एयरपोर्ट पर प्रवेश दिया जाएगा। देश भर के सभी एयरपोर्ट में ये व्यवस्था लागू की गई है, जहां यात्रियों को प्रवेश के पहले थर्मल स्क्रीनिंग से अपना टेम्परेचर चेक करवाना होगा। उसके बाद यात्रियों को और उनके लगेज को सैनिटाइज किया जाएगा और फिर उन्हें एयरपोर्ट के अंदर एंट्री दी जाएगी, जहां पर व्यक्तियों को अपना आईडी कार्ड भी दिखाना जरूरी होगा। एयरपोर्ट पर सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा जाएगा। इसके लिए मार्किंग की गई है ताकि यात्री एक निश्चित दूरी के साथ रहें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। इसके साथ ही कोरोना वायरस से बचने हेतु अन्य तरह के उपाय एयरपोर्ट पर किए जा रहे हैं। दूसरी ओर इंदौर जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग इंदौर ने एयरपोर्ट में आने वाले सभी यात्रियों से नगर निगम इंदौर के मोबाइल ऐप इंदौर 311 को डाउनलोड करने की अपील की है। इस मोबाइल ऐप से उन्हें होम क्वारंटाइन किए जाने की दशा में मॉनिटरिंग और संपर्क में सुविधा रहेगी। इंदौर के निवासियों के जो रिश्तेदार अभी इंदौर एयरपोर्ट आ रहे हैं, उन तक ये सूचना पहुंचाने का अनुरोध किया गया है। इससे एयरपोर्ट से निकासी में भी आसानी होगी और समय की बचत होगी। 25 मई से देश में घरेलू उड़ानों की शुरुआत एक बार फिर हो रही है। देश में सिर्फ दो राज्यों को छोड़कर पूरे भारत में फ्लाइट्स फिर शुरू होगी। जानकारी के अनुसार आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल को छोड़कर आज से पूरे देश भर में फ्लाइट सेवा शुरू हुई। बता दें कि इस बात की जानकारी नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह ने दी। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि देश में नागरिक उड्डयन कार्यों की सिफारिश करने के लिए विभिन्न राज्यों के साथ बातचीत का एक लंबा दिन रहा। आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल को छोड़कर सोमवार से पूरे देश में घरेलू उड़ानों की शुरुआत होगी। उन्होंने कहा कि सोमवार से मुंबई और राज्य के अन्य हवाई अड्डों से अनुमोदित और अनुसूची के अनुसार मुंबई से सीमित उड़ानें होंगी। वहीं आंध्र प्रदेश में 26 मई और पश्चिम बंगाल में 28 मई से घरेलू उड़ानों की शुरुआत की जाएगी। यह सुविधा शुरू होने से देश भर में जगह-जगह फंसे हुए लोगों को अपने घर जाने की एक उम्मीद दिखी है और कई लोग अब अपने घर जाने की कोशिश में हैं। वहीं प्रशासन नागरिकों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सभी कदम उठा रहा है।
एक्चुअली आपको इंदौर एयरपोर्ट की फैसिलिटीज़ कैसी लगी मतलब लॉकडाउन के बाद यहाँ पे?
हाँ, यहाँ सब कुछ मार्किंग वार्किंग देखी मैंने और यहाँ पे अच्छा व्यू भी दिख रहा है मुझे और सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहे हैं और उन्हें कोई थ्री वन वन ऐप डाउनलोड करा रहे हैं होम क्वारंटीन के लिए। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे।
सर आप सेटिस्फाइड हैं यहाँ की फैसिलिटीज़?
हाँ, फैसिलिटी सेटिस्फाइड हूँ।
ठीक सर, कहाँ से ट्रैवल करके आ रहे हैं?
जी, मैं दिल्ली से आया हूँ।
Thank you so much.
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.